आज का हमारा टॉपिक है टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर डेवलपर्स। हर एक सॉफ्टवेयर डेवलपर सारे तरीके के सॉफ्टवेयर्स नहीं बना सकता, बिकॉज दुनिया में बहुत तरीके के सॉफ्टवेयर्स होते हैं। सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। वैसे तो जब आप बड़ी कंपनीज के अंदर जाते हो तो आपको पहले ट्रेनिंग दी जाती है एक स्पेसिफिक फील्ड के बारे में कि आपको इस तरीके के सॉफ्टवेयर्स बनाने हैं और उसके लिए आपको ये ये चीज़ आनी चाहिए, और वो उसको पढ़ा देते हैं तरीके से। बट छोटी कंपनीज के अंदर ऐसा नहीं होता। छोटी कंपनी के अंदर जाते हैं उनको बोलते हैं भाई ये लो लैपटॉप, ये लो कंप्यूटर और काम करना शुरू करो। तो हम यही देखने वाले हैं कि किस तरीके के सॉफ्टवेयर डेवलपर को किस तरीके की स्किल्स पता होनी चाहिए और वो किस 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 स्किल के ऊपर काम करता है, राइट। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस लेके आता रहता हूँ जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग और टेक्निकल न्यूज़ से रिलेटेड होती हैं, राइट। तो सबसे पहले आते हैं front end developer. Front end developer जब भी आप लिखा होता है तो आप समझ जाना कि ये बंदा वेब एप्लीकेशन या फिर वेबसाइट के ऊपर काम करता है, राइट। वैसे तो थोड़ा सा डिफरेंट होता है, डिफरेंस होता है वेबसाइट और वेब ऐप के बीच में, बट वो हम किसी और वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। बट अभी के लिए आप कह सकते हो कि वो मोस्टली काम करते हैं वेबसाइट या फिर वेब ऐप के ऊपर, ठीक है। तो और एक चीज़ और, इनकी एक ही स्पेसिफिक टेक्नोलॉजी होती है जावास्क्रिप्ट। जावास्क्रिप्ट के अंदर अपने बहुत सारे फ्रेमवर्क्स होते हो सकते हैं, वो उनके ऊपर काम करते रहते हैं। एंगुलर होता है, रिएक्ट होता है, व्यू होता है, बैकबोन होता है, पता नहीं क्या क्या। बट अगर वो जावास्क्रिप्ट सीख लेते हैं तो ईजिली सब कुछ सीख लेते हैं, ठीक है। और जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ कि वेबसाइट हमेशा रन होती है ब्राउज़र के ऊपर, चाहे वो क्रोम ब्राउज़र हो चाहे वो फायरफॉक्स ब्राउज़र हो। सो उनका सारा काम इसी के रिलेटेड होता है। और ये आज के दिन में बहुत बूम पे है, क्योंकि हर एक कंपनी आज के दिन में वेबसाइट तो इजीली बनाती बनाती है। कोई भी चाहे छोटा मोटा स्टार्टअप हो, चाहे आप उबर देख लो या फिर आप कोई भी फूड डिलीवरी एप्लीकेशन देख लो, हर किसी की वेबसाइट अपनी होती ही होती है। तो ये आज के दिन में बूम पे है, राइट। और उसके बाद में आते हैं हमारे बैक एंड डेवलपर। अच्छा, एक चीज़ और मैं आपको बताऊंगा, फ्रंट एंड डेवलपर कभी भी डायरेक्टली डेटाबेस से इंटरेक्ट नहीं कर सकते, ठीक है। एक चीज़ होती है एपीआई, वो भी हम किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा सारी वीडियोस का, आप एक लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लीजिएगा, राइट। एपीआई उनको कौन देता है? एपीआई देता है उनको बैक एंड डेवलपर, राइट। और बैक एंड डेवलपर बेसिकली क्या करते हैं, डेटाबेस से इंटरेक्ट करते हैं, डेटाबेस से डाटा फैच करके फ्रंट एंड डेवलपर को देते हैं। और ये कौन सी कौन सी लैंग्वेज में काम करते हैं? बेसिकली नोड जेएस में काम करते हैं, पीएचपी, जावा, पाइथन, इन चीज़ों के अंदर ये काम करते हैं। और ये डाटा बेसिकली जैसे कि मैंने आपको बता चुका हूँ कि फ्रंट एंड को ये डाटा ट्रांसफर करते हैं, राइट। तो आप देख सकते हो कि आपको फ्रंट एंड में जॉब चाहिए, अगर आपको जावास्क्रिप्ट में काम करना है तो बैक एंड के अंदर नोड जेएस, पाइथन वगैरह में इनमें भी काम कर सकते हो। एक चीज़ का ध्यान रखना, सैलरी कभी भी एक टेक्नोलॉजी पे डिपेंड नहीं करती, आपकी स्किल पे डिपेंड करती है और कंपनी के ऊपर भी। फिर आते हैं मोबाइल डेवलपर्स। ऑब्वियसली जहाँ यहाँ पे आपको समझ में आ रहा हो कि मोबाइल के एप्लीकेशन डेवलप करते हैं, जैसे कि आईओएस के लिए ऐप डेवलप डेवलप करते हैं, आईफोन के लिए या फिर एंड्रॉयड के लिए एप्लीकेशन डेवलप करते हैं। कुछ और भी ऑपरेटिंग सिस्टम्स आ रहे हैं जैसे हुआवे वगैरह के लिए, उनके लिए भी एप्लीकेशन डेवलपमेंट होती है। और कुछ ऐसे एप्लीकेशन मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपर भी जो हाइब्रिड एप्लीकेशन बनाते हैं कि एक ही कोड से वो दोनों एप्लीकेशन जनरेट हो जाती हैं, एंड्रॉयड की भी और आईओएस की भी, ठीक है।
और उसके बाद आते हैं गेम डेवलप गेम डेवलपर्स और ये आपके हो सकता है कि फेवरेट हो, ये हमारे लिए गेम्स बनाते हैं और इनसे हम इंटरटेन होते हैं। और ये बेसिकली एक स्पेसिफिक फ्रेमवर्क के अंदर गेम डेवलप करते हैं। जैसे कि बहुत ही फेमस है, 90% जो गेम्स होते हैं वो यूनिटी के अंदर ही बनते हैं, राइट। और गेम डेवलपर भी थोड़े से अलग अलग तरीके हो सकते हैं। हो सकता है कि वो मोबाइल के लिए गेम डेवलप कर रहे हो, हो सकता है कि वो विंडोज़ के लिए यानी कि लैपटॉप वगैरह के लिए गेम डेवलप कर रहे हो, राइट। उसके बाद में आते हैं ओएस डेवलपर। ये देखो, अगर मैं सैलरी की बात करूं एक टेक्नोलॉजी के बेस पे तो सबसे ज़्यादा हाई सैलरी होती है ओएस डेवलपर की। बट सीन ये होता है कि ये बहुत ही कम होते हैं। आज के दिन में ओएस कितने ही बनते हैं, विंडो बन गया वही हम ज़िंदगी भर यूज़ कर रहे हैं, उसके अंदर धीरे धीरे अपडेट्स होते रहते हैं। एक एंड्रॉयड बन गया, अब एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया तो स्टार्टिंग के अंदर डेवलपर को बहुत टाइम लगा होगा, बट अभी तो थोड़ी बहुत चेंजेस करते रहते हैं हर एक वर्जन के अंदर, बट उनका बेस तो रेडी है ना। तो बहुत ज़्यादा जॉब्स इसके अंदर आती हैं नहीं, उनकी ओपनिंग नहीं होती हैं। और हाँ, एक चीज़ ये होती है कि इनकी पे स्केल इसलिए हाई होती है क्योंकि उनको हाईली एफिशिएंट सॉफ्टवेयर्स बनाने पड़ते हैं जो कि बहुत अच्छी स्पीड दें और बहुत ही ज़्यादा रिलायबल हों, ईजिली स्मूथली काम करें, बग्स फ्री हों, राइट। तो इनके, क्योंकि इनके ऊपर ही बाकी सारी चीज़ें डिपेंड करेंगी। अगर एक ऑपरेटिंग सिस्टम ही ख़राब होगा तो फिर इनके ऊपर और सॉफ्टवेयर्स वगैरह अच्छे से चल ही नहीं पाएंगे, राइट। और बाद में आते हैं एप्लीकेशन डेवलपर्स। एप्लीकेशन डेवलपर्स वो होते हैं जो आपके लैपटॉप के लिए या फिर मोबाइल के लिए सॉफ्टवेयर बनाते हैं, जैसे कि वी एल सी प्लेयर हो गया, वो एक एप्लीकेशन है, और एम एस ऑफिस हो गया, वो एक एप्लीकेशन है, और एडिटर हो गए, ये भी अपनी आप, जैसे कि हम यूज़ करते हैं नोटपैड प्लस प्लस या फिर एटम यूज़ करते हैं, तो ये भी अपने आप में एप्लीकेशन होते हैं जो ये बेसिकली हमारी विंडोज़ के लिए या फिर आप कह सकते हो कि लिनक्स के लिए सॉफ्टवेयर बनाते हैं, मोबाइल के लिए या फिर वेबसाइट के ऊपर ये काम नहीं करते हैं, राइट। और एक होता है डेवऑप्स। डेवऑप्स वैसे आप कह सकते हो कि ये कुछ लोग इनको सॉफ्टवेयर डेवलपर की की कैटेगरी में रखते हैं, कुछ लोग नहीं करते हैं। इनका बेसिकली काम होता है कि सॉफ्टवेयर इन्वायरमेंट को सेटअप करना। मान लो कि सौ लोग एक सॉफ्टवेयर के सॉफ्टवेयर बनाने के लिए काम कर रहे हैं, तो उनके सारे के सारे सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन सेम होनी चाहिए, ठीक है। और उनके लिए एक सर्वर सेटअप करना है कि सारा सर्वर से वहाँ पे टेस्टिंग कर सकें, वहाँ से पुल पुश कर सकें, कोड को वहाँ पे सेंड कर सकें, वहाँ से ले सकें, ये सारी कॉन्फ़िगरेशंस वगैरह वही संभालते हैं, ठीक है। बट इनका कोडिंग का पार्ट बहुत कम होता है और कॉन्फ़िगरेशन और सेटअप का पार्ट ज़्यादा होता है, राइट। और सबसे लास्ट के अंदर आता है डेटा साइंटिस्ट। डेटा साइंटिस्ट आज के दिन में बूम पे है जॉब। रीजन इसलिए नहीं कि आज के दिन में इनकी जॉब बहुत है, बट इनकी बातें बहुत ज़्यादा हो रही हैं क्योंकि फ्यूचर है ये टेक्नोलॉजी का, ठीक है। Uh, कुछ टाइम ये काम करते हैं पाइथन जैसी लैंग्वेज के ऊपर, नोड जैसी की लैंग्वेज के ऊपर, बट uh, कुछ टाइम पे ये एक्चुअली टूल्स पे काम करते हैं और ये एल्गोरिथम पे काम करते हैं। बेसिकली इनका काम डायरेक्टली फ्रंट एंड सॉफ्टवेयर बनाना नहीं होता है। सो, ये सॉफ्टवेयर को इंटेलिजेंट बनाते हैं। कभी किसी लेट से कि हम लोग कोई एक ऐसी एप्लीकेशन जनरेट कर रहे हैं जिससे हमें लोगों की ये पता करना है कि लोग चाहते क्या हैं, ठीक है, कि क्या खाना चाहते हैं। अगर वो, अगर हम स्विगी वगैरह की बात करते हैं तो उसके हिसाब से वो एक आदमी ने पहले अगर चिकन ऑर्डर करा है तो उसको बार बार वो चिकन के ही चीज़ें दिखाएगा ऑर्डर करने के लिए, और अगर एक आदमी ने पहले बर्गर ऑर्डर करें हैं तो उसको बार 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 बर्गर ऑर्डर दिखाएगा, तो यूज़र के इंटरेस्ट के हिसाब से वो उनको चीज़ें दिखाते हैं। तो इसके हिसाब से वो एल्गोरिथम्स वगैरह टूल्स ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो इसलिए उनको डाटा साइंटिस्ट भी कहते हैं। राइट, सो ये थे हमारे कुछ सॉफ्टवेयर डेवलपर के टाइप। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मैं आपको पहले बता चुका हूँ, इस तरीके की वीडियोस मैं लाता रहता हूँ जिससे आपको सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के बारे में नॉलेज बढ़ेगी आपकी और टेक्निकली चीज़ों के बारे में नॉलेज बढ़ेगी। सो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कुछ आपको स्पेसिफिक एक टाइप के ऊपर वीडियो चाहिए तो मुझे बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, वीडियो बना भी देता हूँ। Right, bye, take care.